हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे Shri Bhragu herbals पे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को थैंक यू करना चाहता हूँ कि आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं, अच्छा रिस्पांस मिल रहा है आप लोगों के साइड से। और भी मुझे मोटिवेट कीजिए और भी मुझे सपोर्ट चाहिए आप लोगों का, मुझे अभी बहुत आगे जाना है। ऐसे वीडियोस का आते रहेंगे। मेरा कोशिश यही है कि आप जब भी कुछ भी परचेज़ करें तो शुद्ध परचेज़ करें, रियल परचेज़ करें, आपका पैसा बर्बाद ना हो। मैं आप लोगों को जो भी तरीका बताता हूँ वो पहले से टेस्ट किया जाता है, मतलब मैं उसे खुद टेस्ट करता हूँ, मेरे को रिज़ल्ट मिलते हैं तभी मैं ये वीडियो बनाता हूँ, जिससे मुझे ये श्योरिटी रहता है कि जो चीज़ मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल है, जिससे आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होता है, आप लोगों को सही चीज़ें पहचानने में दिक्कत नहीं आती है। जितना आसान तरीका मैं बना सकता हूँ चीज़ों को पहचानने का, उतना आसान तरीका मैं <laughs> ढूंढता हूँ आप लोगों के लिए, जिससे दिक्कत ना आए। मेन मोटिव है कि आप लोगों को ऐसे तरीके बताऊँ जो इजी हैं, आप अपने घर पे प्रैक्टिकल कर सकते हैं। दोस्तों, असली शहद को पहचानने के बहुत से तरीके हैं, पर यहाँ मैंने यूनिक थ्री स्टेप्स और तीन तरीके जो हैं वो मैंने शॉर्टलिस्ट किए हैं, जिससे वो जो इम्प्योर हनी है, अगर वो उन सब तरीक़ों से जो आप जानते हैं वो पास कर लेते हैं, तो इन तीन यूनिक तरीक़ों से वो बच नहीं सकते, वो फेल हो जाएंगे अगर प्योर शहद नहीं होगा तो। नकली शहद जो होता है दोस्तों, वो तीन चीज़ों से बनता है। एक है अपना ग्लूकोज सिरप, दूसरा है शुगर सिरप और तीसरा है स्टार्च। तीन चीज़ों को मिला के शहद बनाया जाता है और मार्केट में सप्लाई किया जाता है। बहुत जो काफ़ी टेस्ट पूरे कर लेते हैं, बट ये जो तीन तरीके मैं आज आपको बताने वाला हूँ, उन तीन तरीक़ों में ये फेल हो जाते हैं, जिससे आपको पता पड़ता है कि ये आपके पास जो हनी है वो रियल है या fake है। पहला तरीका है असली शहद को पहचानने का, वो है वाटर टेस्ट। वाटर टेस्ट में क्या करना है, आपको एक कांच का गिलास लेना है, उस गिलास को पूरा पानी से भर दीजिए, उसमें आप एक ड्रॉप शहद डालिए। नकली या मिलावट हनी जो होगा वो ड्रॉप पानी में मिलते से ही घोलना चालू, मतलब उसका सॉल्यूशन जो है वो घुलना चालू हो जाएगा। वो ग्लास के बॉटम बॉटम तक जाने से पहले ही घुलना चालू हो जाएगा, क्योंकि उसमें ग्लूकोज सिरप, शुगर सिरप और स्टार्च है। तो जैसे ही वो पानी में मिलता है तो उसका रिएक्शन चालू हो जाता है, वो पानी में घुलना चालू हो जाता है। असली शहद के साथ ऐसा नहीं होता है। असली शहद जो होता है वो अगर आप उसमें ड्रॉप डालते हैं पानी में तो वो सीधे पहले बॉटम टच करता है। जो शहद होता है वो बिना घुले सीधे बॉटम टच करता है, एक छोटी सी गठान सी बन जाती है नीचे जाके, वो वहाँ जाके चिपक जाता है और तब तक नहीं घुलता है जब तक आप उसको किसी एक्सटर्नल हेल्प ना लो। मतलब एक्सटर्नल हेल्प का मेरा मतलब ये है कि अगर आप उसको चम्मच से घुलाओ या किसी चीज़ से आप उसको जब तक घुलो घोलोगे नहीं तब तक वो घुलेगा नहीं। क्योंकि असली जो शहद होता है उसकी घनी बनावट होती है, मतलब वो थिक होता है और उसमें हनी कॉम रहता है, जैसे हम आ, मतलब जाल सा रहता है उसमें। अगर आप माइक्रोस्कोप में देखें या यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं कि हनी की ड्रॉप का अगर आप माइक्रोस्कोप से भी देखते हैं तो उसमें एक हनी कॉम पैटर्न रहता है, जिससे वो गाढ़ा रहता है, बहुत थिक रहता है और वो पानी को भी चीरते हुए सीधे नीचे जाता है बॉटम में, और तभी घुलेगा जब आप उसको चम्मच से या किसी चीज़ से आप उसको घोलेंगे तभी घुलेगा, वैसे नहीं घुलेगा। साथ ही साथ अगर कोई वाइट क्लॉथ है आपके पास या वाइट कपड़ा है तो उसमें भी आप अपना एक ड्रॉप डाल सकते हैं हनी का, या एक चम्मच डालिए, उसको हिलाइए, रगड़िए, फिर पानी डाल दीजिए। अगर नकली शहद होगा तो वो पूरा साफ़ हो जाएगा कपड़ा, असली शहद होगा तो कुछ ना कुछ दाग वो छोड़ के जाएगा, एक स्पॉट सा छूट जाता है। और जब कभी भी आप उस कपड़े को धोएंगे तो वो पूरी तरह से साफ़ नहीं होगा, थोड़ा बहुत स्टार्च या थोड़ा बहुत स्टॉप स्पॉट वो छोड़ देता है। दूसरा तरीका है वो है दोस्तों हीट टेस्ट। शायद आप लोगों को मालूम नहीं हो, पर जो शुद्ध हनी होता है, प्योर हनी होता है, वो जल सकता है, फ्लेमेबल होता है, मतलब वो उसमें चिंगारी आती है। इसमें आपको क्या करना है, एक माचिस की तीली लेनी है, उसका जो ऊपर का जो बारूद वाला हिस्सा है उस पर शहद को ज़रा सा डिप करना है, जिससे वो बारूद वाला जो हिस्सा है वो उसको कवर कर ले शहद पूरा। फिर आपको क्या करना है, माचिस को जलाने की कोशिश करनी है, मतलब आप उसके पास पर रब करेंगे माचिस के, तो अगर चिंगारी निकलती है, मीन्स अगर आप उसको माचिस जलाने की कोशिश करते हैं शहद में लगाने के बाद अगर चिंगारी आती है, अगर लाइटिंग होता है, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो शहद है वो 100% शुद्ध है। अगर ऐसा नहीं होता है, आपकी तीली नहीं जलती है, माचिस को रगड़ने के बाद भी नहीं जलती है, तो वो क्यों हो रहा है? क्योंकि उसमें ग्लूकोज सिरप और शुगर सिरप मिला हुआ है, वो उसके कारण मॉइस्चर आ जाता है उसमें। मॉइस्चर की वजह से क्या है, तीली जलती नहीं है, ना उसमें स्पार्क आएगा, ना चिंगारी निकलेगी। तीसरा तरीका है गाइस, वो है टिश्यू पेपर टेस्ट। यानी आप मार्केट से टिश्यू पेपर लाइए, टिश्यू पेपर में फिर आप एक चम्मच हनी डालिए, अच्छे से उसको बिछा लीजिए और उसके बाद उस पर एक चम्मच हनी डालिए। आम लिक्विड्स जो होते हैं, जो नॉर्मल लिक्विड्स होते हैं, वो फैलते हैं, टिश्यू पेपर उनको एब्जॉर्ब करता है, वो फैलते हैं। बट जो रियल शहद होगा वो एक जगह टिका रहेगा, ना वो स्प्रेड होने की कोशिश करेगा, ना वो टिश्यू उसको एब्जॉर्ब कर पाएगा। कुछ टाइम बाद आप देखेंगे कि टिश्यू पेपर में भी एक स्पॉट सा आ गया है। आप शहद को हिलाएंगे, वो हिलेगा पर एक स्पॉट सा छोड़ जाएगा और बहुत डार्क स्पॉट रहेगा टिश्यू पेपर पे, फैलेगा नहीं। और जो शहद होता है वो थोड़ा सा हैवी रहता है बाकी लिक्विड्स की अपेक्षा। प्योर हनी की मैं बात कर रहा हूँ गाइस। जो नकली हनी होता है उसमें ग्लूकोज और शुगर मिक्स होने के कारण वो जल्दी फैलता है टिश्यू पेपर पे। जो प्योर हनी होगा वो फैलेगा नहीं, वो एक छोटा सा गठान सी बन जाएगी उसमें, जिससे वो एक ही जगह इकट्ठा रहेगा। तीनों तरीक़ों से आप देख सकते हैं कि आपके पास जो शहद है वो असली है या नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, hope you like this video. तो तब तक के लिए बाय।